आज हम मैस में एक्सरसाइस 6 को करेंगे कल हमने मैस में चैप्टर नमर 1 की एक्सरसाइस 5 को पढ़ाता आज मैं आपको कराऊंगी उसी चैप्टर की एक्सरसाइस 6 ठीक तो चलिए पढ़ते हैं एक्सरसाइस 6 में आपका 1st question क्या है देखिए Find the greatest and the smallest number आपको क्या करना है greatest and smallest number find करने है ठीक मैंने क्या बोला आपको इस पूरे number में से क्या देखना है greatest number लिखना है और smallest number लिखना है ये लिखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि greatest का मतलब क्या होता है और smallest का मतलब क्या होता है किसी को पता है बताईए मुझे greatest हम किसे कहते हैं बोलिए नहीं बता चलिए मैं आपको बताती हूँ greatest हम बोलते हैं बड़े number को greatest हम किसे बोलते हैं बड़े number को large number को ठीक अब smallest क्या होगा पता होगा ये तो smallest है हमारा छोटा number तो यहाँ पर बहुत सारे numbers लिखे हुए हैं आपको उसमें से greatest यानि की बड़ा number लिखना है and smallest क्या छोटा number लिखना है ठीक समझा आगया आपको इतना तो चलिए अब इस सारे numbers में से पहचानिए बताइए कि कौन सा number greatest है और कौन सा smallest नमबर को पढ़िए कौन कौन से number है 382 4972 1895 5785 750 अब हम ये कैसे पता करें कि हमारा कौन सा number बड़ा उसके लिए हम क्या करेंगे उसके लिए सबसे पहले आप लोग डिजट काउंट करिए इस number कितने डिजट है 3 इस number कितने डिजट है 4 तो ये छोटा हो गया अब हमें से देखना नहीं है अब हमारे पास 3 number है ये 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 अब आपको इस में से पहचाना है कि कौन सा number greatest है उसके लिए क्या करेंगे आप first number देखिए तीनों का क्या है 4, 1, 5 अब इन तीनों में से बड़ा क्या है 5 तो यानि कि आपका सबसे बड़ा number कौन सा हुआ 5785 कौन सा number आपका बड़ा हुआ 5785 अब आपका इस में से छोटा number कौन सा है देखिए ये तो 4 digit वाले है ये दो हमारे 3 digit वाले थे तो अब हमें इन देखना है इसके first number क्या है 3 और इसका क्या है 7 कौन सा छोटा है 3 तो आपका सबसे smallest number क्या हुआ 382 smallest क्या हुआ 382 समझ गए आप लोग अभी तीनों पार्ट्स आप कर लेंगे इस questions के चले आगे बढ़ते हैं अब हम करते हैं अपना question number 2 क्या लिखा है ये write अब आपको इन तीन sign यूज़ करने है for each pair of numbers आपको compare करना है कि कौन सा number बड़ा है या फिर कौन सा number छोटा चीक आप देखिए कैसे compare करेंगे ये number है ये number है पढ़िए दोनों को 6730 और ये क्या है 6731 कौन सा number बड़ा है जो number आपका बड़ा होगा वहीं पर आपको ये V जो हमारा उल्टा हुआ बना है वो बना देना है समझ गए अब ये वाड़ा देखिए ये number क्या है 8887 ये क्या है 8788 कौन सा number बड़ा है इन दोनों मैंसे ये तो हमें इसी की side V बना देना है ठीक कर लेंगे आप लोग question number 2 चले आगे पढ़ते हैं अब हम पढ़ते हैं अपना question number 3 क्या है circle the greatest number in each pair आपको इन दोनों मैंसे पहचानना है कि कौन सा number greatest है और उस पर क्या करना है circle बनाना है समझ गए तो greatest अभी मैंने आपको बताया greatest number हम किसे कहते हैं greatest हम बोलते हैं बड़े वाले number ठीक अब आपके पास दो number लेके हुए हैं 2,929 या फिर 3099 इन दोनों मैंसे बड़ा क्या है 2,999 मैंने गलत पढ़ा क्या लिखा है 2,929 या फिर 3099 इसमें 4 डिजट हैं इसमें 3 हैं कौन सा बड़ा है ये 2,929 पर हमें कर देना है circle समझ आ गया अब ये वाला देखिए क्या लिखा है 4,525 या फिर 4,555 कौन सा नंबर बड़ा है इन दोनों मैंसे 4,555 बड़े नंबर पर हमें क्या करना था circle हमने कर दिया चीक इसके दो question मैंने करा दिये और बाकी के दो आप लोग खुद करिएगा बस करना क्या है बड़े नंबर पर आपको circle करना है greatest नंबर पर आपको circle करना है ठीक आगे बढ़ते हैं अब हम देखेंगे question number 4 को देखे question number 4 क्या है circle the smaller number in each pair आपको क्या करना है smaller number पर circle करना है अब मैंने अभी आपको smaller के बारे में बताया था क्या होता है आपका smaller number सबसे छोटा number अभी हमने बड़े नंबर पर circle किया था यह उसका बिल्कुल opposite यानि कि अब हमें सबसे छोटे number पर circle करना है क्या करना है हमें छोटे वाले number पर circle करना है ठीक अब पढ़िए दोनों number क्या है आपके 5789 या यह क्या लिखाए पढ़िए 5897 इसमें से छोटा number कौन सा है बताये मुझे 5789 या फिर 5897 कौन सा छोटा है हमारा कौन सा number छोटा है अब यह कैसे देखेंगे फर्स नमबर आसका 5 दोनों सेम है अब हम सेकंड number देखेंगे इसका क्या है 7 इसका क्या है 8 तो छोटा क्या है 7 तो यानि कि आपका छोटा number कौन सा हो गया 5789 smaller number क्या है आपका 5789 ठीक आप इसका second वाला देखिए क्या है number पढ़िए दोनों क्या लिखी है 7008 या फिर क्या लिखाएए 7080 कौन सा छोटा है बताईए 7008 smaller number पे आपको क्या करना था circle हमने कर दिया तो आपकी exercise 6 के question number 123 बचों अब आपका हम कराते है question number 5 हमने 1,2,3,4,4 question complete कर लिए है exercise 6 के अब हम करेंगे question number 5 को देखिए क्या लिखा है arrange in ascending order आपको किस में arrange करना है इनको ascending order में अब आप लोग को पता है ascending order क्या होता है किसको पता है बताईए मुझे ascending order क्या होता है ascending order होता है हमारा छोटे से बड़ा वला order यानि कि आपको सबसे पहले सबसे छोटा number लिखना होगा फिर थोड़ा उससे बड़ा फिर उससे भी बड़ा और फिर सबसे बड़ा समझ गए ascending order हमारा होता है सबसे छोटे वाला नमबर हमें पहले लिखना है और फिर बड़ा और फिर बड़ा और फिर सबसे बड़ा ठीक तो आपके फोर नमर्स हैं फस्ट वाले question में पढ़िए कौन-कौन से हैं 8,355, 7,054, 2,903, 4,705 अब आपको इसमें से पैचाना है कि सबसे छोटा नमर क्या है उसके लिए हम क्या करेंगे बच्चो उसके लिए हम फर्स नमर को देखेंगे इन सबके इसका क्या है 8 इसका 7 इसका 2 इसका 4 सबसे छोटा क्या है 2 तो आपका सबसे छोटा नमर क्या हो गया 2,903 यह हो गया है इसलिए हमने इस पे लाइन करती है अब हम ऐसी लिख देंगे 2,903 अब हमारा यह हो गया अब हमें इससे कोई पतलब नहीं है अब हमारे पास तीन नमर बचे है फिर से पड़े है फर्स नमर 8 7 4 क्या छोटा है 4 अब आपका छोटा नमर क्या हो गया 4,705 अब आपके पास दो नमर बचे है 8,355 या फिर 7,054 छोटा क्या है 7,054 और फिर यह है 8,355 देखिए हमने इससे असेंडिंग ओडर में लिख दिया सबसे पहले सबसे छोटा नमर लिखा फिर थोड़ा उसे बड़ा और फिर थोड़ा उसे बड़ा और फिर सबसे बड़ा नमर लिख दिया समझ में आगे आपको question number five कर लेंगे आप लोग इसके तीनों पार्ट्स आगे बढ़े चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और question number six को पढ़ते हैं क्या लिखाए question number six arrange in ascending, arrange in descending order अभी हमने ascending order में arrange किया था अब हमें क्या करना है descending order में arrange करना है descending order क्या होता है बताईए descending order होता है हमारा कि हमें उसमें सबसे पहले सबसे बड़ा नमब लिखना है फिर थोड़ा उससे छोटा फिर थोड़ा और छोटा और फिर सबसे छोटा नमब लिखना होता है समझ गए तो पहले आप इस में नमबर को पढ़िए क्या क्या है 6430 5540 5397 9042 तो आप लोग सबसे पहले डिजिट पढ़िए इन सब की कितनी है 1234 1234 1234 123 तो आपका इस सबस्टूटा हो गया तो अभी हमें इसे देखना नहीं है अभी हमें इन तीनों को देखना है सबसे बड़ा नमबर हमें लिखना है ना पहले तो अब आप इनकी फर्स डिजिट पढ़िए 655 सबसे बड़ी क्या है 6 तो आपका सबसे बड़ा नमबर क्या हुआ 6430 हमें descending order में करना था descending order होता है हमारा हमें सबसे बड़ा नमबर लिखना होता है तो हमने लिख दिया यह हो गया अब आपके पास दो नमबर है 5540 या फिर 5397 कौन सा बड़ा है इन दोनों में से 5540 5540 ठीक उसके बाद यह 5397 और यह सबसे छोटा है क्योंकि इसमें 3 डिजिट ही है लिख दीजिए इस सबसे रास्ट में 94942 क्या लिखाएए 942 तो हो गया आपका यह 6 वाला क्वेशन कर लेंगे इसके बाकी के पार्ट तो आज हम लोगों नहीं क्या क्या किया आज हमने एक्सरसाइज 6 के क्वेशन नमबर 1 2 3 4 5 और 6 यानि कि हमने 1 2 6 क्वेशन सीखे आपको समझ में आ गए सारे क्वेशन तो बच्चों आज आपको होमवक में यही करना है 1 2 6 क्वेशन आपको अपनी होमवक पर सुन्दर हैंडर्टिक के साथ सॉल्ट करने हैं आपको बाद में मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई